बजरंग टीवी कहानी पुराणों की जोती आस्था की कि जितना हो सके प्राणवायू बचानी होगी हमें किन्तों हम इसमें कब तक सक्षम रहेंगे महाराज दहरी रखें शांत हो जाएं आप सब हनुमान गया है वो अवश्य हम सब की मुक्ति के लिए प्रयास कर रहा होगा प्रदीद होता है मुझे अपसे युद करने के लिए अपनी शक्ति को और बढ़ाना होगा प्रयास करके देख लो हम देखता हूँ हम अपने शमा करें परवत्राज ये शिलाकंड मुझे नंदी जी के लिए उठाना पड़ रहा है अब आप नहीं बच पाएंगे इस प्रहार से नंदी जी यदि इसी प्रकार मेरे मार्क में अड़े रहे तो मैं बोले बाबा के आशिरवात के बिना सुमेरू की रक्षा कैसे कर पाऊंगा अब तो स्वास भी नहीं ले पा रहे हैं हम अब क्या करें हम हे प्रभू अब तो धर्ती भी फटने लगी है स्वाबी हमेशी गरी प्रजा की सुरक्षा के लिए पुछ करना होगा सुमेरू बासियो आप सब राजभवन में आकर शरण लीजिए मंत्री जी जी महराज शीक री नगरवासियों के लिए प्रमुक द्वार खोल दीजिए जी महराज हनुमान ने सदेव सब के संकट हरे हाज पी वही इस संकट से बचाएगा हमें हनुमान यह क्या आश्चर यह है चोटे से नंदी जी और यह इतना बड़ा परवत फिर भी इनोने हाथ से रोक लिया मजे अपनी तेपे गदागा प्रयोग करना होगा अब आप इस गदा के प्रहार से नहीं बच पाएंगे हुआ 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 नंदी जी आप भले ही मेरे प्रहारों को टाल ले किन्तो मुझे पूजा करके मेरे सारे प्रयचनों को इंद्रकूप से स्वतंत्र कराना है इसलिए मैं आप से यूद करता रहूंगा इस प्रेकार से समय व्यती दोता रहा तो सुमेरू पर आयस अंकट और बढ़ जाएगा चारोर विशैला धूम्र व्याप्त है, प्राण वायू समाप्त हो रही है, श्वास लेने में कटना ही हो रही है, क्या हुमारे जीवन का अंत निकट है? प्रित्वी फट रही है, शीगरी हम सब उसमें समाज आएंगे, इस विनाशकारी अंदकार से कोई हमें बचा नहीं सकता अंजना ए इश्वर, ये कैसा दुर्वाग्य है, मेरे नेत्रों के समक्ष, मेरा राज्य, मेरी प्रजा, और मेरे प्रिये जनों का सर्वनाश होने वाला है मैं कैसा अभागा हूँ, देखने के अलावा कुछ भी करने में असमर्द हूँ हनुमान को आने में इतना विलम हो रहा है, ये दिवो शीगरे लोट कर नहीं आया, तो अनर्द हो जाएगा हे प्रव, हनुमान को शीगरे सुमेरू भेज दीजे, अन्यता सब समाप्त हो जाएगा क्रूप अन्यता समाप्ति प्रेशिए के प्राद़ में थे बाल्द में समाप्ति तुमान कैंश दाएगा असमत dal डे बष्डाल, जाउत कर देटम Sबमों अर्फब्रे लोगरी अर्व हुआ सा चुमा भेज लो यं समाने के तो तो आप अपनी मायावी शक्तियों का सहरा ले रहे हैं। तुम भी मायावी शक्तियों का सहरा ले सकते हो। नहीं। मैं गुरु देव, सूर्य देव के द्वारा दी गई। देव शक्ति का प्रयोग करूँगा। हाह!! हाफ! यह क्या सूर्यदेव के महा खाटमी शक्ति दंदी के प्रान संकत में पड़ जाएंगे मैं सुर्यास्त का अनादर नहीं कर सकता इसकी मर्यादा बनाये रखने के लिए मुझे इसका सामना करना होगा मुझे ख्षमा कर दे नानंदी जी अपनी प्रजा एवं परिवार को बचाने के लिए मुझे विवश होकर ऐसा करना पड़ रहा है हे महादेव मुझे ख्षमा कीजिए नंदी जी पर सुर्यास्तर चलाने के लिए विवश है अनुमान नंदी जी मैं यहाँ आपसे युद करने नहीं महादेव जी के दर्शन कर अपितु उनसे ये रातना करने आया हूँ कि वो सुमेरू की इस बड़े विनाश से रक्षा करें अभी भी समय है इस युद को त्याग दीजे मेरी इतनी विन्ती स्विकार कर लीजे कि मेरी ये याचना भोले बाबा तक पहुचा दीजे मेरी उनसे भेंट करवा दीजे नंदी जी हनुमान की प्रातनों महादेव तक पहुचा दीजे उनके भग हनुमान को उनके दर्शन करवा दीजे झाल झाल बोले बाबा, माता पार्वती, आप अपने भग्ध अनुमान का प्रणाम स्विकार करें। बोले बाबा, माता पार्वती, अचित समय पर आपने अपने दर्शन दिये। अन्यता अकारण ही मुझे नंदीची से युद करना पड़ रहा था। हे देवेश्वर, आप तो सर्वग्याता हैं, आप से कुछ भी नहीं छुपता है। पूरा सुमेरू और उसकी प्रजा और मेरा सारा परिवार इंद्रकूप के संकट में हैं। और इनकी रक्षा के लिए मैं आपके पास आया हूँ। इतनी ग्रेपा कर दीजे मुझ पर। इंद्रकूप से मेरे सुमेरू के रक्षा कीचे बोले बाबा। भोले बाबा, आप शीग रही हनुमान के साथ चलिए। अन्यता अनार्थ हो जाएका। अनुमान तो बहुत समय पूर्व यहां आग्या था। किन्तु नंदी जी ने अनेको बाधायुत्पन की ताकि मैं आपसे ना मिल पाऊ। अले बाबा, एक शनका भी विलम्ब, संपूर्ण सुमेरु के नाश का कारण बन सकता है। अनुमान तो तुमने जैसे ही नंदी जी से विने प्रात्ना की थी। उसी पल तुम्हारी बात मुझ तक पहुँच गई थी। यदि तुम यहां आते ही अपनी वियथा नंदी को बता देते। तो इतना विलम्ब नहीं होता। मेरे किसी भी भक्त की आचना यदि नंदी जी के कानों में पढ़ जाए। तो वो वश्य ही मेरे पास पहुँचती है। अन्यथा मेरे तप अथ्वा विश्राम में किसी भी प्रकार का व्यव्धान ना आए। इसलिए नंदी मेरे प्रतेग भक्तों को मेरे समीप नहीं पहुँचने देता। अब मुझे समझ में आ गया है कि आपने नंदी जी और हनुमान के मध्य युद्धि की लीला इसलिए रची। जिसे हनुमान के साथ समस्त जगत को ये ग्यात हो जाए। ये नंदी जी के कानों तक पहुँची हुई प्रार्थना आप तक अवश्य पहुँचती है। अनिथा नंदी जी बिना कारण जाने किसी को आप तक पहुँचने नहीं देते हैं। ये बोले बाबा दोश मेरा ही है। भूल अनुमान से ही हुई है। अब मैं ये ध्यान रखूंगा कि आपके धर्शन पाने के लिए सर्वप्रथम मुझे नंदी जी से अनुरोद करना होगा। अनुमान अब तक नंदी जी तुम्हारे मार्ग में पादा उत्पन कर रहे। परंतु आप वो सुमेरू की रक्षा करने में तुम्हारी साहता करेंगे। हे प्रभू नंदी जी अत्यां शक्ति शाली है। यह तो अनुमान को ग्याद हो गया है। परंतु दीवराज इंद्र कह रहे थे कि उस इंद्रकूप को कोई नहीं आप ही घंडित कर सकते हैं। यदि ऐसा है तो नंदी जी नहीं। आप ही हमारी साहता कर सकते हैं भोले बाबा। अनुमान तुम नंदी जी की महिमा से परिजित नहीं हो। मेरे अलावा मेरे सरवादिक अंश का वास नंदी में ही है। हनुमान हमारे प्रभु तेवेश्वर के वर्दान से ही रिशी शिलात को नंदी जी पुत्र रूप में प्राप्थ होए थे। अम नंदी आन को वास नंदी नंदी ई हे प्रभू, हे महादेव, शिलाद भक्त आपको प्रणाम करता है प्रभू आपका कल्यान हो रिशिवर शिलाद आपने अत्यांद कठिन तब किये हैं कहिए, क्या वर्दान चाहिए आप हे प्रभू, आपके दर्शन हुए मेरा जीवन धन्य हो गया और इससे अधिक कुछ मांगने का ओचित्य तो नहीं परन्तु अंकोच मत करिया दिशिवर, अपनी इच्छा प्रकट कीजी मैं उसे अवश्य पूर्ण करूंगा भक्त बचसल, भूले नात मैंने जीवन भर ब्रह्मचरे ब्रत पालन करने का प्रण किया है परन्तु मैं सद्गती भी चाहता हूँ जो तभी संभाव है जब मुझे संतान का सुक प्राप्त हो मैं अपना प्रह्मचरे का प्रण खंडित किये बीना संतान चाहता हूँ प्रभू सथास अपने प्रती आपके प्रेम और निष्ठा से मैं अत्यंत प्रसंद पूरिशिवर आपको संतान अवश्य प्राप्त होगी और आपकी संतान के रूप में मैं ही आपको प्राप्त होँगा मैं धन्य हुआ प्रभू आपने तो मेरी इच्छा से कहीं अधिक मुझे दे दिया मैं वचन देता हूँ मेरा पुत्र आपका अंश सदैव आपकी शरण में रहेंगे फिर क्या हुआ माता? फिर क्या हुआ माता? फिर एक तीन रिशी शिलाद अपनी भूमे को हल चला कर रिशी के लिए साथ रहे थे चल चल हुश ये क्या? प्रिफ्वी से उपन होने वाला ये दिविश शिशु कौन है? ये अवशी ये अवशी भगवान शिव के वरदान का फल है जैसे जैसे नंदी जी की आयू में वृद्धी हुई वे अपने पिता का वचन निभाने मेरी सेवा में चले आए इस प्रकार वो मेरे सेवक भी हैं और मेरे रूप भी उन पर पूर्ण विश्वास रख कर तुम उनके साथ सुमेरू जाओ उनकी साहता से तुम्हारा संकत अवश्य दूर होगा कि अजया दूर्ण नंदी जी हनुमान आपसे प्रात्ना करता है कि आप शीग्रा हनुमान के साथ चलिए और इस इंद्रकूप को खंडित कर सुमेरू की रक्षा कीजे चिंता मत करो हनुमान मैं तुम्हारे साथ अवश्य चलूँगा कि अजया था दूर्ण प्रात्ना करता है कि अजया था दूर्ण प्रात्ना करता है कि अजया था दूर्ण प्रात्ना करता है